HELLO EVERYONE, स्वागत है आपका आज के इस सेशन में और मैं हूं आपका Commerce Wala Bhaiya। हाँ जी, देखिए जी, लास्ट क्लास में हमारा जो है रिसर्च कंप्लीट हो गया था, पहला इंट्रोडक्शन। और हम क्या कर रहे हैं सर, हम कर रहे हैं आपके JET2024 की तैयारी, jharkhandeligibilitytest की। तो रिसर्च का पहला इंट्रोडक्शन हुआ। आज हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिसर्च पढ़ने जा रहे हैं। सर बोर्ड पे तो वो नहीं दिख रहा, थंबनेल पे आपके RELIABILITY और VALIDITY दिख रही है जी। ये कैरेक्टरिस्टिक्स ही हैं, दो टाइप, इसके दो टाइप हैं और इसी से मैक्सिमम सवाल पूछा जाता है। अगर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करूं तो मैक्सिमम सवाल इसी से पूछा जाता है, तो इसीलिए मैंने ये बोर्ड में डाल रखा है। अब, अब हम लोग शुरू करते हैं क्या, कैरेक्टरिस्टिक्स इन रिसर्च, जिसमें हम देखेंगे कि RELIABILITY क्या होती है और VALIDITY क्या होती है। RELIABILITY मतलब होता है कंसिस्टेंट रिजल्ट। अगर कोई एक इंसान किसी चीज पे कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है, कोई एक रिसर्चर कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है, हम कहेंगे रिलायबल है। और VALIDITY होती है एक्यूरेसी की, जो मेजर्स करने जा रहे हैं हम इंस्ट्रूमेंट जिससे, वो कितना एक्यूरेट है, है ना। तो इसकी डिटेल में चर्चा करनी, तो ज्यादा लेट ना करते हुए चलते हैं क्लास में। आइए देखिए, उसके साथ क्या करना है आपको, नेट वाला, सॉरी Commercewalabhaiyabynw की, बाय NWB का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या मिलेगा सर, यहाँ पे आपको सारा नोट्स मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा, ये सारा चीज जो हम पढ़ा रहे हैं वो सारा चीज। इसके साथ साथ चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि आपको क्या हो सके सर, सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे, है ना। और उसके साथ साथ आपको जो भी स्टेट लेवल के एग्जाम्स हैं या फिर कॉमर्स रिलेटेड एग्जाम्स हैं, उसकी सारी प्रिपरेशन का की जानकारी मिलती रहे। इसके साथ आप कोई दिक्कत हो तो इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, है ना जी। जी चलिए तो फिर चलते हैं। इसकी बात कर रहे हैं हम रिसर्च कैरेक्टरिस्टिक्स की। भाई साहब अगर रिसर्च का बात करें तो अनुसंधान, और कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब विशेषताएं, तो अनुसंधान की विशेषताएं कि जब हम रिसर्च करने जा रहे हो तो किन किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, कौन कौन सी इसकी विशेषताएं होंगी। जिसमें सबसे पहली जो विशेषता है, VALIDITY और RELIABILITY बताऊंगा। सबसे पहला जो बेसिक चीज हमें ध्यान देना है कि रिसर्च क्या होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। हमारा सबसे पहला क्या हो जाना चाहिए, रिसर्च ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, है ना। ये बात ध्यान में है, ऑब्जेक्टिविटी इन रिसर्च, वस्तु अनुसंधान में वस्तु निष्ठता। इसका मतलब क्या हुआ सर, क्या ऑब्जेक्टिव का मतलब हो रहा है? ऑब्जेक्टिव का मतलब हुआ कि भाई साहब आपका रिसर्च जो हो वो बायस फ्री हो, पक्षपात ना हो, है ना, कोई प्री एजम्पशंस चीजें ना हो कि मैंने ये सोच के रखा था और इसी हिसाब से हम रिजल्ट को लेके चले जाएं। ऐसी चीजें अगर होंगी तो ये रिजल्ट, अ, रिसर्च जो बायस्ड हो जाएगा और वो सही, सही आपका रिजल्ट नहीं दे पाएगा। सब्जेक्टिव एरर्स इसमें नहीं होने चाहिए, है ना, ये बात ध्यान में रखिएगा। इसीलिए इसको कहा गया गया objective in objectivity in research. Research बिल्कुल अगर ऑब्जेक्टिव रहेगा तो आपकी जो उसका जरूरत है, जो आपको बेनिफिट टू द सोसाइटी है, वो आप कर पाएंगे। अदरवाइज अगर आप बायसेस फ्री नहीं रहे, प्रेजुडाइसेस आप में रहा और यानी कि ओपिनियन आपके रहा, पहले से जो ओपिनियन बना हुआ है उसी ओपिनियन बेस्ड आप रिसर्च कर दिए तो आपको दिक्कत आ जाएगी। तो इसीलिए पहला कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। दूसरा, इसी का बात अगर करें तो भैया क्या क्या ऑब्जेक्टिविटी में ध्यान देना चाहिए, तो सबसे पहले प्रोसीजरल सेफगार्ड्स अपनाने चाहिए। क्या मतलब हुआ प्रोसीजरल सेफगार्ड्स? मतलब अगर आप कोई भी काम करते हैं तो उसका एक कंप्लीट रिकॉर्ड रखिए ताकि आने वाले जो रिसर्चर्स हैं उनको बेनिफिट्स हो सके, plus data observation, data analysis, ये सारी चीजों को आप क्या करेंगे, अच्छे तरीके से रखेंगे, उसका रिकॉर्ड रखेंगे, है ना। कंसिस्टेंट प्रोसीजर्स का इस्तेमाल करेंगे सारे फेज ऑफ में, जहां डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, डेटा एनालाइज कर रहे हैं, तो वहां एक प्रोसीजर्स एक तरह का इस्तेमाल करेंगे, यहां कुछ और वहां कुछ और, इस हिसाब से नहीं करेंगे, जिससे क्या होगा, आपका रिजल्ट जो ऑथेंटिक होगा सही तरीके से होगा। उसके बाद हम कुछ बायसनेस, कुछ बायसनेस को अवॉइड करेंगे। कौन सा बायसनेस है सर? कुछ बायसनेस है, उस बायसनेस को हम, हमें हम क्या करना पड़ेगा, अवॉइड करना पड़ेगा। अब देखिए कौन सा, सबसे पहला है एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस। अगर आपके रिसर्च में किसी अदर पर्सन, मीडिया या किसी का ओपिनियन आ जाता है तो भाई साहब इसको आपको नहीं बनाना है, है ना। किसी के पर्सनल बिलीफ आ जाता है, कोई किसी के पर्सनल बिलीफ की वजह से या पास्ट एक्सपीरियंस की वजह से अगर आप वो सारा डेटा लेते हैं तो भाई क्या होगा, वो आपका बायसनेस हो जाएगा, वो पक्षपात नहीं होगा, वो क्या बोलते हैं इसको, बायस फ्री नहीं होगा। तो ये सारा चीज इंक्लूड नहीं करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपके पास्ट के एक्सपीरियंस में कुछ ऐसी घटनाएं हुई हैं जो आप रिसर्च करना चाह रहे हैं उस घटना से बिल्कुल ऑपोजिट है, तो वो क्या करेंगे, आप उस चीज को नहीं देखेंगे, आप क्या देखेंगे कि मेरा रिसर्च अगर सही डायरेक्शन में जा रहा है, उसके अपोजिट भी जा रहा है, तो भैया हमें ये एक्सेप्ट करना चाहिए, ना कि हमारे पास्ट एक्सपीरियंस में जो हुआ है उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। एक एग्जांपल और लेता हूं। मान लीजिए, मान लीजिए आप ये दर्शाना चाह रहे हैं कि भैया टीवी देखने से आपके पास्ट एक्सपीरियंस में क्या रहा है, आप बचपन में खूब टीवी देखे, खूब सिनेमा देखे, आपको बहुत फायदा हुआ, ठीक है। लेकिन अभी आप जब रिसर्च करने जा रहे हैं तो आपको क्या कर अपोजिट चीजें मिलती चली जा रही है कि भैया आज के बच्चों के लिए अगर हम टीवी, टीवी देखेंगे तो उसकी एनालिटिकल थिंकिंग खराब हो जाएगी, है ना, ये बहुत सारी चीजें आ जाएगी। तो आज वाला जो रिसर्च है आप उसको लेके चलेंगे, ना कि पास्ट एक्सपीरियंस के बेस पर कोई चीज हुई है तो उसको लेके चलेंगे। तो इस, इसलिए कोई एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस नहीं आना चाहिए। ऑब्जर्वर बायस, ऑब्जर्वर बायस क्या मतलब होता है, सामने वाले ऑब्जर्वर की बेस पर। देखो कोई किसी का मान लो कि कोई पंजाबी है, कोई कोई अदर कल्चर में है, कोई किसी सोशल बैकग्राउंड है, उसकी वजह से कुछ फैक्टर्स आपके सामने आएंगे जो आपको क्या करना है, इग्नोर कर देना है। क्या करना है, इग्नोर कर देना है। क्यों इग्नोर करना भाई? क्योंकि हमको उसके बेस पर नहीं देखना है। हमारा जो रिसर्च चल रहा है, हम जो काम कर रहे हैं ऑथेंटिसिटी के लिए, हमको क्या करना है, ये सारे बायस को इग्नोर करना है, अवॉइड करना है। उसके बाद है एक्सपेक्टेंसी बायस। अब ये कैसा बायसनेस होता है सर, ये कैसा बायस है सर? ये ऐसा बायस है कि हम, हम सोचे थे, पहले ही हम सोच लेते हैं कि मेरा रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट जो होगा वो सही होगा या गलत होगा, और जैसे ही अपोजिट रिजल्ट आता है हम उसको बदलने की कोशिश करते हैं। तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि रिजल्ट हम अपने हिसाब से ना डिसाइड करें, हम एक्सपेक्टेंसी के हिसाब से ना देखें कि भैया मेरा क्या एक्सपेक्टेशन था, हमें जो रिजल्ट ऑथेंटिसिटी के साथ आ रही है उस रिजल्ट को लेकर चलना है, ये बात ध्यान में रखिएगा। उसके बाद है प्लेसबो बायस। प्लेसबो बायस का क्या मतलब हुआ कि भैया आप किसी चीज पे स्ट्रांगली बिलीव कर रहे हैं तो उसी को लेकर चल रहे हैं। जैसे अगर मैं बात, प्लेसबो का मतलब क्या होता है समझिएगा। जैसे मान लो आ, आपने देखा किसी को बीमारी है, किसी को बीमार हुई, कोई बीमार हुआ और बीमार होने के दौरान, ठीक है, उसको कुछ नहीं दिया गया, झूठ मूठ के वो होम्योपैथी वाली गोली है ना, वो उसको आके दे दी गई, बोला कि भैया दवाई खा लो। अब वो दवाई खा के वो ठीक भी हो गया, तो वो क्या कर गया, वो ये मान लिया कि मैंने दवाई खाई, हालांकि वो दवाई नहीं खाया है। तो इस तरह की बायस से भी हमें बचना चाहिए, प्लेसबो से भी बचना चाहिए। तो ये सारे बायस को हमें क्या करना है, अवॉइड करना है। तो इसीलिए अगर हम मिला जुला के बात करें तो हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले क्या कर रखना है, ऑब्जेक्टिव रहना है, ऑब्जेक्टिविटी रखना है रिसर्च में, है ना। ऑब्जेक्टिविटी किसमें रखना है, रिसर्च में। हमें बायस फ्री रहना है, हमें क्या करना है, बायस फ्री रहना है, है ना, ये बात ध्यान में रखनी है। हमें अवॉइड करना है बायस, बहुत जितने सारे बायस हैं उसको अवॉइड करना है, ये बात ध्यान में रखिएगा। और प्रोसीजरल सेफगार्ड अपनाने, क्या करने हैं, प्रोसीजरल सेफगार्ड अपनाने, मतलब जो भी चीज हम लेके चल रहे हैं, अब मान लो आपने डाटा कलेक्ट किया, डाटा कलेक्ट करने के बाद पता नहीं कहां रख दिए, डेटा उड़ गया, खत्म, आपने उसका बैकअप नहीं रखा। तो ये सारी चीजें हमें लेके चलनी है जो आपके रिसर्च को क्या बनाता है, ऑथेंटिक बनाता है। बात समझ में आ रही है जी सर। तो ये थे आपके ऑब्जेक्टिविटी पहला। अब हम लोग चलेंगे RELIABILITY में। अब हम लोग किसमें चलेंगे, RELIABILITY में। चलिए अब मेरे को एक बात बताओ सर, क्या बताए बताइए आप ही, RELIABILITY का क्या मतलब होता है सर? देखिए अगर मैं RELIABILITY की बात करूं, अगर मैं RELIABILITY की बात करूं, RELIABILITY, तो इसका मतलब होता है कंसिस्टेंट रिजल्ट। क्या होता है, कंसिस्टेंट रिजल्ट्स।
सर कहां कंसिस्टेंट रिजल्ट, हम तो समझे नहीं, है ना। वेदर कंसिस्टेंट रिजल्ट चाहे पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, है ना, ये दोनों केस में क्या मतलब हुआ सर? मतलब अगर कोई रिसर्चर रिसर्च कर रहा है, उस, उस मान लो कि कोई एक रिसर्चर रिसर्च किया और उस रिसर्च के दौरान उसे कोई रिजल्ट पॉजिटिव मिला, फिर से वो रिसर्चर या कोई और रिसर्चर सेम केस स्टडी कर रहा है और उस पे उसको वही रिजल्ट मिल रहा है जो पहले मिला था, तो हम कहेंगे कि क्या रिसर्च क्या है, रिलायबल है, हमारी क्या है, कंसिस्टेंट रिजल्ट है। फॉर एग्जांपल, अब आइए हम एक एग्जांपल लेके आपको समझाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात करें क्या सर, क्या बात करते हैं? सबसे पहले आप बात करिए कि एक रिसर्च हुआ, क्या रिसर्च हुआ भाई? एक रिसर्च हुआ, आइए रिसर्च हुआ, क्या रिसर्च हुआ? एक रिसर्च हुआ, एक रिसर्च ये हुआ जिसमें हमें पता चला कि बच्चों के ज्यादा टीवी देखने के कारण उनकी माइंड या फिर आंखों की रोशनी खराब हो जाती है या कम हो जाती है। क्या पता चला? ध्यान से रखिएगा, एक रिसर्च हुआ जिसमें यह पता चला कि बच्चों के ज्यादा टीवी देखने के कारण आंखों की रोशनी चली जाती है। ये एक रिसर्च हुआ। जैसे ही कोई और या फिर सेम टाइम पर, और ये कितने के लोगों के बीच हुआ, मान लो 100 लोगों के बीच हुआ, 100 लोगों का रिसर्च हुआ और उसमें क्या पता चला कि भैया जो बच्चे हैं वो ज्यादा टीवी देखते हैं, उसकी वजह से उनकी आंखें खराब हो जाती है। एक हुआ, फिर दूसरे 100 यूनिट को लिया गया, फिर दूसरे 100 यूनिट को लिया गया और उसको फिर सेम रिसर्च किया गया, तो उसमें भी यही पता चला कि भैया बच्चे को अगर बच्चे के ज्यादा टीवी देखने के कारण क्या होती है, आंखें खराब हो जाती है। एक बार, दो बार, तीन बार अगर कंटिन्यूअसली ये रिसर्च हो रहा है और ये पता चल रहा है कि बच्चों के टीवी देखने के कारण आंखें खराब हो जाती है, तो हम कहेंगे कि भाई साहब क्या है, हमारा रिसर्च जो है वो रिलायबल है, हमारा रिसर्च जो है वो कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है, पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो। पॉजिटिव मतलब सही चीजें हो रही है या गलत। अब देखो आप टीवी के ब-, देखने की वजह से बच्चों का आंखें खराब हो रही है, ये तो नेगेटिव है, लेकिन फिर भी कंसिस्टेंट दे रहा है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग कहेंगे कि भैया ये रिजल्ट जो है वो कंसिस्टेंट है या रिसर्च जो है रिलायबल है, है ना। बात समझ में आया? ब-, 100% क्लियर है ये चीज? I think ये क्लियर होगा। तो RELIABILITY मतलब consistent result, that is RC, है ना। हम लोग याद करते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, वो चीज। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है जी, कि, आ, RELIABILITY मतलब कंसिस्टेंट, कि कोई भी एक रिसर्च अगर लगा-, लगातार रिजल्ट दे रहा है तो क्या कहानी हो सकती है। अब आइए हम लोग पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ RELIABILITY. अगर हम टाइप्स ऑफ RELIABILITY की बात करें, अगर हम टाइप्स ऑफ RELIABILITY की बात करें, आइए टाइप्स ऑफ RELIABILITY सवाल बहुत पूछा जाता है इससे। टाइप्स ऑफ RELIABILITY, अगर हम टाइप्स ऑफ RELIABILITY की बात करें तो इसमें लगभग लगभग सात आठ ये टाइप्स हैं इसके। पहला टाइप्स, अगर हम पहला टाइप्स की बात करें क्या है, तो पहला टाइप्स को बोलते हैं test retest, test retest RELIABILITY. क्या बोलेंगे पहला इसको? Test retest RELIABILITY. अब अगर हम इसकी बात करें तो ये क्या कहता है, ये कहता है भाई साहब, ये कहता है सेम मेथड सेम पर्सन और सेम रिजल्ट। क्या मतलब हुआ सर इसका? देखिए, जब कोई रिसर्चर रिसर्च कर रहा है सेम मेथड के थ्रू सेम पर्सन और सेम रिजल्ट्स दे रहा है, तो हम कहेंगे कि ये जो RELIABILITY है वो टेस्ट रिटेस्ट RELIABILITY है। क्या कहेंगे? फिर से ध्यान से समझिएगा कि जब कोई एक पर्सन, ठीक है, सेम पर्सन सेम मेथड के साथ सेम रिजल्ट बार बार दे रहा है, तो हम कहेंगे कि भाई साहब ये क्या है, टेस्ट रिटेस्ट RELIABILITY है। बात समझ में आया जी सर? फिर एक बार रिपीट कर दूं, कर देते हैं सर। कोई एक रिसर्चर अगर सेम मेथड के साथ बार बार सेम रिजल्ट दे रहा है तो हम कहेंगे टेस्ट रिटेस्ट RELIABILITY. इसमें तो कोई खास बात है नहीं जी। चलिए अब हम चलते हैं दूसरा, दूसरा वाला चलें सर, बिल्कुल चलिए दूसरा वाला आइए, ठीक है। चलिए दूसरा जो है उसको बोलते हैं इंटर रेटर RELIABILITY. क्या बोलते हैं? Inter rater RELIABILITY. अब इसका क्या मतलब हुआ? देखिए इंटर मतलब मैंने हमेशा अपने, अ, स्टूडेंट्स को बताया कि इंटर का मतलब जब कंपैरिजन दो के बीच में होता है, है ना। रेटर मतलब रिसर्चर, इंटर रेटर रिसर्चर मतलब दो रिसर्चर अलग अलग टाइम पर, है ना, दो रिसर्चर, अ, सॉरी, दो रिसर्चर सेम टाइम पर सेम मेथड से अगर सेम रिजल्ट दे रहे हैं तो हम ये कहेंगे कि रिल-, ये क्या है, इंटर रेटर RELIABILITY है। चलिए मैं आपको लिख दूं, आइए देखिएगा, ध्यान से समझिएगा। क्या मैंने बोला? मैंने बोला same method but different person and same result.
ठीक है, ध्यान से समझ में आया? Same method different person same result, मतलब दो या दो से अधिक रिसर्चर अगर सेम मेथड के थ्रू सेम रिजल्ट्स लेके आ रहे हैं, कंसिस्टेंट है रिजल्ट उनका, तो उसको हम लोग बोलेंगे इंटर रेटर RELIABILITY. ये बात समझ में आ गई जी सर। चलिए थर्ड में चलते हैं। थर्ड क्या है? थर्ड है इंट्रा रेटर RELIABILITY. अब इंटर का मतलब दो था, तो इंट्रा मतलब हो जाएगा क्या, खुद, सिंगल। आ जाइए, इंट्रा रेटर का मतलब होता है सेम पर्सन, मतलब एक सिंगल पर्सन कई अलग-अलग समय पर सेम रिजल्ट्स अगर दे रहा है या कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है, तो हम उसको कहेंगे इंट्रा रेटर RELIABILITY. ध्यान समझिएगा, मैंने क्या बोला, same person but, but different time और सेम रिजल्ट दे रहा है, तो हम इसको क्या कहेंगे, इंट्रा, इंट्रा रेटर RELIABILITY. ध्यान समझिएगा तीनों को एक बार फिर से मैं बोल रहा हूँ, test retest same method same person same result दे रहा है। इंटररेटर दो अलग-अलग पर्सन है, सेम मेथड सेम रिजल्ट दे रहा है, ठीक है। इंटररेटर पर्सन एक ही है लेकिन अलग-अलग टाइम पर सेम रिजल्ट दे रहा है, मतलब कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है। सेम रिजल्ट कहने का मतलब कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है। बात समझ में आ रही है? कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। आइए उसके बाद है अल्टरनेटिव फॉर्म मेथड। आइए फोर्थ नंबर में चलते हैं, अल्टरनेटिव फॉर्म मेथड। इसमें क्या है, ये इसमें है टू डिफरेंट फॉर्म्स। क्या है भाई साहब, two different forms in same test, है ना, ऑफ सेम टेस्ट। अगर सेम टेस्ट का सेम मेथड से दो अलग-अलग फॉर्म्स में टेस्ट किया जा रहा है और उसमें भी रिजल्ट सेम आ रहा है, तो हम लोग क्या कहेंगे, अल्टरनेटिव फॉर्म मेथड। फिर ध्यान से सुनिएगा, दो अलग-अलग फॉर्म्स में सेम टेस्ट करा जा रहा है, सेम मेथड से करा जा रहा है और सेम रिजल्ट दे रहा है, तो हम कहेंगे अल्टरनेटिव फॉर्म मेथड। ये बात ध्यान रखिएगा कि RELIABILITY के कितने मेथड अभी तक करा दिया हमने, चार मेथड कर लिए। बात समझ में आ रही है? कहीं कोई दिक्कत? सर कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब आ जाइए फाइव नंबर में। फाइव नंबर क्या है भैया? पैरेलल फॉर्म्स। क्या है? Parallel forms.
Parallel forms क्या कहता है, है ना, देखो इसी की तरह है, सेम है। इस, क्या बोल रहा है, two different forms, two different forms of same test, two different forms of same test with the same participants, with the same participants. ऊपर वाले में क्या था सर, यहाँ पे सिर्फ दो अलग-अलग फॉर्म्स थे, सेम टेस्ट हो रहा था, सेम मेथड हो रहा था और सेम रिजल्ट्स भी दे रहा था, लेकिन सेम पार्टिसिपेंट्स की बात नहीं करी गई थी। पैरेलल फॉर्म्स मेथड में क्या है कि भैया टू डिफरेंट फॉर्म्स है, सेम टेस्ट है, है ना, with the same participants, same participants भी हैं। तो ये बात रखिएगा कि जहाँ हम रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ दो अलग-अलग फॉर्म्स होंगे, सेम टेस्ट होगा, लेकिन और पार्टिसिपेंट्स भी क्या होंगे, सेम होंगे। और जहाँ सेम पार्टिसिपेंट्स की बात नहीं आई वहाँ अल्टरनेटिव फॉर्म मेथड्स की बात हो जाएगी। क्लियर है बात? चलिए और दो मेथड क्या क्या है सर, आइए देखते हैं। उसके बाद है इंटरनल कंसिस्टेंसी। इंटरनल कंसिस्टेंसी क्या बोलते हैं इसको, इंटरनल कंसिस्टेंसी। ये क्या है, देखो ये है कोरिलेशन, परफॉर्मेंस का कोरिलेशन विद ईच पार्टिसिपेंट्स। इसको क्या बोलेंगे कि जब, जब correlate performance with each participants, तो हम इसको बोलते हैं इंटरनल कंसिस्टेंसी, है ना। हर, हर पार्टिसिपेंट्स के साथ एक दूसरे के साथ कोरिलेट कर रहे हैं, जब रिसर्च हो रहा है तो कंसिस्टेंसी तो मेंटेन्ड है, लेकिन इंटरनल मतलब एक दूसरे के साथ, है ना, हर पार्टिसिपेंट्स के साथ परफॉर्मेंस को चेक कर रहे हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इंटरनल कंसिस्टेंसी। चलिए अब सेवन में आ जाइए, स्प्लिट हाफ मेथड। इसमें क्या होगा सर, इसमें ना एक टेस्ट होगा, ठीक है, एक टेस्ट को दो पार्ट में बांट देंगे और दोनों का कोरिलेशन चेक करेंगे। क्या करेंगे, दोनों की कंसिस्टेंसी हम चेक करेंगे। दे, जैसे for example dividing two, dividing two parts of a test and check consistency.
है ना, एक टेस्ट है ऐसे, इसको क्या करेंगे, दो पार्ट में बांट देंगे, यहाँ से यहाँ तक इसका देख लेंगे, यहाँ से यहाँ तक इसका देख लेंगे, है ना, इसको बोलते हैं स्प्लिट हाफ मेथड। ये देखिए ये सात मेथड है किसके, आपके आ, ये कंसिस्टेंसी यानी कि RELIABILITY के, ठीक है। ये सातों मेथड को एक बार मैं फिर रिवाइज करा दूँ, आइए सर। देखिए test to test, same person, same method, same result, ठीक है। Inter rater same method but different person and same result, ठीक है। इंट्रारेटर, इंट्रारेटर क्या होगा भैया, same person but different time, अलग अलग टाइम पर, और रिजल्ट क्या सेम है। Alternative form, two different form of same test, same method, same result, but parallel forms की बात करें तो two different form with the same test with the same participant, ऊपर में पार्टिसिपेंट सेम नहीं है, अलग है, बट यहां क्या है, सेम पार्टिसिपेंट है। चलिए उसके बाद है इंटरनल कंसिस्टेंसी की बात करें तो correlate performance with each participant, her participant participants के साथ आप परफॉर्मेंस को क्या कर रहे हैं, कोरिलेट कर रहे हैं। और स्प्लिट हाफ मेथड्स में आप दो पार्ट में बांट दे रहे हैं और वहां कंसिस्टेंसी चेक कर ले रहे हैं। बात समझ में आ गई जी सर। चलिए ये हो गया आपका RELIABILITY के टाइप्स। अब देखिए ये आपका, इसको चेक कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, टेस्ट रिटेस्ट है ना, सेम है, आपको दिख रहा होगा। ये देखिए ये क्या है, स्टेबिलिटी मेजर का है। देखो RELIABILITY दो चीज मेजर करती है, एक तो क्या सर, एक मेजर करती है कंसिस्टेंसी और दूसरा स्टेबिलिटी को मेजर करता है ना। कंसिस्टेंसी मतलब लगातार है ना, आपका रिजल्ट दे रहा है या नहीं, और स्टेबल है या नहीं, ये दो चीजें मेजर करने के लिए RELIABILITY का हम यूज करते हैं। तो test retest, same test same measure, same group of participants के लिए पैरेलल फॉर्म्स, ये देखो ये मेजर ऑफ इक्विवेलेंस है, ये आप एक बार देख लेना, सेम चीज लिखा हुआ है, ठीक है। चलो अब हम लोग चलते हैं वैलिडिटी में। अब हम लोग कहां चलेंगे जी, वैलिडिटी। तो सर वैलिडिटी क्या होता है, वैलिडिटी क्या होता है? वैलिडिटी का मतलब हुआ एक्यूरेट। फॉर एग्जांपल अब इसको ध्यान से समझिएगा, एक्यूरेसी ऑफ प्रोसीजर्स, क्या मतलब हुआ वैलिडिटी का sir? Validity means accuracy of procedures, test, है ना, एंड इंस्ट्रूमेंट, एंड इंस्ट्रूमेंट, कि जो भी हम प्रोसीजर्स का यूज कर रहे हैं वो कितना एक्यूरेट है। फॉर एग्जांपल आप ध्यान से सुनिएगा, जैसे अगर किसी पेशेंट को कोई डॉक्टर थर्मोमीटर से चेक कर रहा है, क्या सर उसका बुखार का डिग्री कितना है, तो अगर मान लो कि एक बार चेक किया, दूसरा बार चेक किया, तीसरा बार चेक किया, सब में 104 डिग्री बता रहा है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये हुआ RELIABILITY कि कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है। लेकिन अब जो चेक कर रहा है वो थर्मामीटर सही है या नहीं है, ये बताता है वैलिडिटी। तो validity means accuracy of procedures, test and instrument, ये बात ध्यान में रखिएगा। इसीलिए इसको क्या बोलेंगे सर, वैलिडिटी बोलेंगे। ये बात ध्यान में है जी सर। तो वैलिडिटी कहने का मतलब क्या लिखा है देखिए, validity refers to the procedures, instruments and test, है ना। कह रहा है research it ensures research is unbiased and free from systematic errors. तो ये क्या इंश्योर करता है कि रिसर्च अनबायस्ड हो, बायस ना हो, बायस फ्री हो और सिस्टमैटिक एरर से फ्री हो, है ना। जो, जो क्या कर रहा है, which can impact its applicability, ठीक है। तो एक चीज और ध्यान रखिएगा, यहां क्या कहा जाता है, वैलिडिटी मोर पावरफुल है किससे, then RELIABILITY. इसलिए एक बात कही जाती है, क्या कही जाती है ध्यान से देखिएगा। कह रहा है अगर जो चीज वैलिड है वो रिलायबल भी है, अगर कोई वैलिड है तो रिलायबल भी है, लेकिन अगर कोई रिलायबल है, रिलायबल है तो वैलिड हो ये जरूरी नहीं है। बात समझ में आया? तो वैलिडिटी है तो रिलायबल भी है, लेकिन रिलायबल है तो वैलिड हो ये जरूरी नहीं है। बात समझ में आया जी? तो इसीलिए क्या बोला, वैलिडिटी बहुत जरूरी है, मतलब एक्यूरेसी जरूरी है, ठीक है। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ वैलिडिटी। आइए, इससे बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, थोड़ा कंफ्यूजिंग लगता है बट इजी है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आइए टाइप्स ऑफ वैलिडिटी, मैं इसको सेव कर दे रहा हूं आप लोगों के लिए, है ना। चलिए, तो टाइप्स ऑफ वैलिडिटी में सबसे पहला क्या है, सबसे पहला वैलिडिटी है external validity. Sir external validity किसको बोलते हैं? एक्सटर्नल वैलिडिटी का मतलब हो गया कि कोरिलेशन विद द जनरलाइजेशन, मतलब कि कोई भी चीज जो हम अप्लाई कर पा रहे कि नहीं, अगर हमारे पास कोई सैंपल डेटा है तो उस सैंपल डेटा को हम पूरे पॉपुलेशन के साथ अप्लाई कर पा रहे हैं या नहीं हो रहा है, अप्लाई कर पा रहे हैं या नहीं। मतलब थोड़ा सा सैंपल लिए जी, थोड़ा सैंपल को देखिए क्या भैया पूरे पॉपुलेशन में मेरा अप्लाई हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है, तो इसको हम लोग बोलते हैं कॉजल रिलेशन बिटवीन जनरलाइजेशन। क्या लिखेंगे? कॉजल रिलेशन बिटवीन जनरलाइजेशन, ठीक है। इसको आप लिख सकते हैं, मतलब हर जगह एप्लीकेबल है या नहीं, क्या है, एप्लीकेबल एवरीवेयर और नॉट, यही चेक करते हैं हम लोग, है ना। तीसरा आप क्या लिख सकते हैं, generalise sample data to the population, entire population, to the entire population, ये आप लिख सकते हैं। बात समझ में आया? तो एक्सटर्नल वैलिडिटी कहने का मतलब कि जो रिलेशन हो जनरलाइजेशन का हो बाहर का, है ना। वैलिडिटी क्या बताता है, एक्यूरेसी बताता है। तो एक्यूरेसी का क्या मतलब हुआ कि जो एक्सटर्नल वैलिडिटी, मतलब एक्यूरेसी मतलब एक्सटर्नल, बाहरी एक्यूरेसी कितना है। बाहरी एक्यूरेसी क्या मतलब हुआ कि भैया जब हम कोई सैंपल लिए हो तो वो एंटायर पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है कि नहीं, हम चीजों को अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं, ये बातें बताता है कौन सर, एक्सटर्नल वैलिडिटी। बस इतना ही है। दूसरा क्या है सर, दूसरा है इंटरनल वैलिडिटी। ये क्या है सर, ये बताता है, ये क्या बताता है जी सर, ये बताता है कोरिलेशन। ये कोरिलेशन जरूर बताता है, लेकिन किसके साथ, वेरिएबल्स के साथ। कि भैया क्या बताता है कि भैया हम कोरिलेट कर पा रहे हैं इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल को सही तरीके से या नहीं, वेरिएबल है ना, जहां पे हमको ये देखना है कि दोनों वेरिएबल का क्या रिलेशन है, है ना। इसको ऐसे कर दो, कोरिलेशन मतलब कॉजल रिलेशन लिख दो, ये ज्यादा अच्छा है। क्या लिखोगे, कॉजल रिलेशन, है ना, कॉजल रिलेशन विद वेरिएबल, ठीक है जी। चलिए तो ये बात हो गया। अब इसमें क्या देखना है, जैसे आपको याद होगा, अ, ध्यान दोगे लेबोरेटरी वाली टेस्टिंग, है ना, उसमें क्या है, वो इंटरनल वैलिडिटी हम चेक करके देखते रहते हैं, है ना, एक दूसरे, एक वे-, एक वेरिएबल का दूसरे वेरिएबल के साथ क्या रिस्पॉन्स है। तो वो एक बात यहां पे कह रहा है। एक चीज और इसमें लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं भैया, एक और cause and effect relationship, cause and effect relationship बताता है, है ना, कि किसका को-, मतलब कॉज को एड्रेस करते हुए क्या उसका आउटकम निकल रहा है, क्या हमने ऑब्जर्व किया था उसका आउटकम सही आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये बात कौन बताता है, इंटरनल वैलिडिटी बताता है। ये बात समझ में आ गया जी सर। चलिए थर्ड नंबर में टाइप देखते हैं। थर्ड नंबर क्या है जी, थर्ड नंबर है कंटेंट वैलिडिटी।
थर्ड नंबर क्या है? कंटेंट। कंटेंट वैलिडिटी का बात करें तो वो बताता है मेजर ऑफ ऑल एस्पेक्ट, सारे पहलू को देखकर। अगर आप एक्यूरेसी चेक करें, अगर आप देखें तो आप ये डिवा-, बता पा रहे हैं कि नहीं कि मेरा सारा जो कंटेंट है, सारा जो एस्पेक्ट है वो सही है या नहीं है। तो ये किसकी बात करता है? ये बात करता है मेजर ऑफ ऑल एस्पेक्ट्स, है ना। चलिए ओके, चलिए मैं नीचे लिख दे रहा हूं फोर नंबर। आइए फेस वैलिडिटी। अच्छा एक बात बताओ, फेस वैलिडिटी मतलब क्या हुआ? तो सर फेस वैलिडिटी मतलब जो हम कर रहे हैं एग्जैक्टली जो हम वहां पे दिखा रहे हैं वो दि-, वो दिख भी रहा है या नहीं, मतलब जो हम क्या कहना चाह रहे हैं वो एग्जैक्टली वहां रिप्रेजेंट सामने हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं फेस वैलिडिटी। और ये डिपेंड करता है ऑन the observer. किस पे, अ, डिपेंड करता है? ऑब्जर्वर पे। Depend on the judgement of observer, किस पर, ठीक है। तो फेस वैलिडिटी मतलब जो हम सामने रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं वो हमको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, that's it. इसको बोलते हैं फेस वैलिडिटी, ठीक है। फाइव नंबर, फाइव नंबर क्या है भैया? क्राइटेरिया वैलिडिटी। इसका मतलब होता है, मतलब वैलिडिटी यार, इसका रिलेशन होता है स्टैंडर्ड से, है ना, किससे? कोरिलेशन विद स्टैंडर्ड्स। मतलब कि हमने कोई भी एक, अ, एक्यूरेसी रखी तो हम कैसे जानेंगे कि वो इतना एक्यूरेट है? उसके लिए हमें एक स्टैंडर्ड मेंटेन करना होगा, है ना, कि भैया आप एग्जाम को देख लो ना यार, हंड्रेड में पैंतीस नंबर में पास रहता है, तो पैंतीस में पास रहता है तो हम नाइनटी नाइन लाए कैसे जाने? क्यों? क्योंकि हमने एक स्टैंडर्ड मेंटेन किया, ठीक है। तो क्राइटेरिया वैलिडिटी का कहने का मतलब है कि, कि हम मेंटेन कर पा रहे हैं कि नहीं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जब आपके बा-, जब जानते हो कोई बच्चा तेज है या नहीं है तो हम कैसे चेक करते हैं? हम ये देखते, हम, हम नॉर्मली पता लगाते हैं कैसे, हम देखते हैं उसका रिजल्ट। जैसे टेंथ पास कर गए, ट्वेल्थ पास कर गए, तो बच्चा का, अ, एकेडमिक परफॉर्मेंस देखते हैं ना, इतना परसेंट लाया, अच्छा अच्छा ये तेज होगा, उसकी वो अच्छा होगा। तो इसको बोलते हैं क्राइटेरिया वैलिडिटी। क्या बोलते हैं? क्राइटेरिया, जो कोरिलेशन किसके साथ है? स्टैंडर्ड्स के साथ होता है, है ना, ये वाली बात। चलिए अब है उसके बाद कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी।
Construct validity. Construct validity किसको बोलते हैं? अब देखो कंस्ट्रक्ट मतलब होता है क्या? बिल्ड करना। क्या बिल्ड करना भाई? निर्माण, है ना, निर्माण करना किस चीज का? तो सर जब भी हम कोई कॉन्सेप्ट को थ्योरेटिकल, थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क की बात करते हैं, जब वो बिल्ड, अ, अ, बिल्डिंग की बात होती है तो उसको हम लोग बोलते हैं कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी। ओवरऑल, है ना, थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क क्या, कॉन्सेप्ट की बात, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या है, बस इतना याद रखिए, काम बन जाएगा आपका। उसके बाद एक concurrent validity, concurrent validity, concurrent validity मतलब होता है कोरिलेशन विद किसके साथ, अदर टेस्ट। जैसे अगर मान लेते हैं फॉर एग्जांपल, ध्यान समझिएगा, आप किसी चीज में बहुत अच्छे हैं लेकिन किसी दूसरे चीज में खराब हैं, तो जब हम उसके साथ एक्यूरेसी चेक करते हैं, जब उसके साथ हम, अ, मैच करते हैं, कोरिलेशन विद अदर टेस्ट, इसको क्या बोलेंगे, कोरिलेशन विद अदर टेस्ट। जैसे फॉर एग्जांपल हो सकता है आप पढ़ने में बहुत तेज हो लेकिन आपका आईक्यू बहुत खराब हो, आईक्यू और पढ़ाई बहुत डिफरेंस है, तो आप क्या बोलेंगे, कोरिलेशन विद अदर टेस्ट, है ना, इसको क्या बोलेंगे, कोरिलेशन विद अदर टेस्ट, ठीक है। चलो उसके बाद क्या, उसके बाद है एट नंबर। एट नंबर में क्या है भैया, प्रिडिक्टिव वैलिडिटी। क्या है, प्रिडिक्टिव वैलिडिटी। प्रिडिक्टिव वैलिडिटी का मतलब होता है फ्यूचर परफॉर्मेंस को प्रिडिक्ट करना। मतलब आज के टेस्ट के बेसिस पर अगर आप फ्यूचर परफॉर्मेंस को प्रिडिक्ट कर सकते हो कि आज आपका रिजल्ट अच्छा नहीं हुआ, जैसे फॉर एग्जांपल आज आपका मान लो नेट निकल गया, नेट निकलने के बेस पर आप क्या क्या कहोगे, कहोगे भैया पीएचडी करने के लायक है, लेकिन बाद में पता चला कि भैया ये तो पीएचडी करने के लायक नहीं क्योंकि उनको रिसर्च पसंद ही नहीं है, है ना। तो इसको बोलते हैं प्रेडिक्टिव, कि आज के प-, रिजल्ट के बेस पर हम फ्यूचर का प्रेडिक्शन करते हैं। क्या बोलेंगे इसमें, फ्यूचर परफॉर्मेंस को प्रेडिक्ट करना, नहीं, प्रेजेंट रिजल्ट्स को देखकर फ्यूचर प्रेडिक्शंस, है ना, यही है, बस यही है। तो ये हो गए आपके वैलिडिटी के टाइप, याद है जी सर। आइए अब हम लोग देखते हैं क्या है ये आपका हो गया, ठीक है। रिवाइज कर लें सर, बिल्कुल कर लीजिए। External validity, causal relation between किसमें, जनरलाइजेशन या एप्लीकेशन, हर जगह देखेंगे कि अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। मतलब सिंपल डेटा जो हमारा सैंपल, सॉरी सिंपल बोल रहा हूं, सैंपल डेटा, जो सैंपल डेटा है उसका क्या हम इंटायर पॉपुलेशन के साथ मैच हो रहा है, अप्लाई कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। दूसरा है internal validity, causal relation between variable, तो वेरिएबल के बीच में क्या रिलेशन है, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप है या नहीं है, उसकी बात करता है। कंटेंट वैलिडिटी, हाँ, पूरा का पूरा होल एस्पेक्ट की बात करता है। उसके बाद अगर हम चले आए फेस वैलिडिटी, तो ये किस पे डिपेंड है, ऑब्जर्वर पे, सामने वाला पे, कि भैया जो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो दिख भी रहा है या नहीं दिख रहा है। Criteria validity, correlation with standards, कि भैया हमने जो स्टैंडर्ड सेट किया उसके साथ मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी, थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क या कॉन्सेप्ट की बात। Concurrent validity, correlation with other test, और प्रेडिक्टिव मतलब आज के रिजल्ट को फ्यूचर के परफॉर्मेंस के साथ प्रेडिक्ट करना। बात समझ में आ रही है जी सर। आइए आप देखिए, अब ये देखिएगा, ये आप पढ़िएगा आपको समझ में आ जाएगा। एक्सटर्नल वैलिडिटी क्या कह रहा है भैया, देखिए कॉजल रिलेशन की बात कर रहा है जी, इंटरनल ये किसकी बात, जनरलाइजेशन की बात कर रहा है, देखिए है ना। इंटरनल वैलिडिटी मतलब can be concluded there is a causal relation between variables. देखो यहां पे कॉजल रिलेशन बिटवीन किसके, जनरलाइजेशन, यहां भी है कॉजल रिलेशनशिप बिटवीन जनरलाइजेशन और यहां कॉजल रिलेशनशिप बिटवीन वेरिएबल्स। तो इंटरनल और एक्सटर्नल में ये डिफरेंस है, ध्यान रखिएगा। कंटेंट वैलिडिटी बोल रहा है when we want to find out the entire content of behaviour, construct area is represented in the, तो ये बात बोल क्या बोल रहा है, कह रहा है जब कंपेयर करेंगे टास्क के साथ तो हम क्या देखेंगे, ओवरऑल कंटेंट को देखेंगे। If we want to test the knowledge of American geography, it is not fair to have most question limited to the geography of New England. तो बोल रहा है अगर किसी जो हमको टेस्ट करना है अमेरिकन ज्योग्राफी को, तो हमको किसी और ज्योग्राफी के जगह से अगर क्या कहते हैं क्वेश्चन सवाल लेना, ये तो क्या होगा, व्यर्थ ही होगा ना। तो कंटेंट वैलिडिटी मतलब कि आप जो रिसर्च कर रहे हैं उसका कंटेंट कितना वैलिड है। फेस वैलिडिटी कह रहा है face validity when something appears to be valid, मतलब कुछ जो हम दिखा रहे हैं, रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं, वो रिप्रेजेंट सही है या नहीं है, किस पे depends very much on the judgement of the observer, यही है लिखा है मैंने। देखो टेस्ट वैलिडिटी क्राइटेरिया में क्या है, correlation with standards, predictive predicts future value criteria और concurrent correlates with another test, इसको ध्यान रखिएगा, बात खत्म। कंस्ट्रक्ट में कन्वर्जेंट और डिस्क्रिमिनेट ये दो है, बोल रहा है साइमल्टेनियस मेजर और सेम कंस्ट्रक्ट कर रहा है, कोरिलेट कर रहा है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, कन्वर्जेंट और डिस्क्रिमिनेंट बोलेंगे। Doesn't measure what it should not, मतलब बोल रहा है जो वो मेजर नहीं करता जिसको नहीं करना चाहिए, बात खत्म। अब चलिए अब क्या चलेंगे, अब नेक्स्ट, अब कुछ मेजर्स बचे हुए थे, ये तीन हो गए, क्या क्या, ऑब्जेक्टिविटी, वैलिडिटी और RELIABILITY. अब चौथा नंबर से शुरू करते हैं, थोड़ा बहुत है इसको फटाफट देख लेंगे, काम बन जाएगा। क्या है, कैरेक्टरिस्टिक, एक्यूरेसी होनी चाहिए, ये बात तो हमें पता ही है, अभी हमने बोला क्या वैलिडिटी के साथ एक्यूरेसी होना चाहिए। तो ये मेजर्स करता है relationship between research process, tools and tools को, है ना, ये बात ध्यान रखिएगा।
क्रेडिबिलिटी होना चाहिए। हाँ देखो यार, ये बात बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्या कह रहा है, requires the use of the best source of information and process, citation is very good, ठीक है। तो जब भी आप कोई भी चीज रिसर्च में लें, कहीं से भी लें, तो उसका साइटेशन जरूर करें। अगर सेकेंडरी डाटा से ले रहे हैं तो उसको भी क्या करें, आप उसको क्रेडिबिलिटी दें। आप जहां से जिस भी, जिस भी चीज को लिए हो, जैसे कुछ आप रिसर्च करते हैं और वहां कहीं से कोई डेटा लेते हैं तो उसकी क्रेडिबिलिटी देनी चाहिए, ऐसा नहीं कि खुद ही बोल दो। जनरल, जनरलाइजेबिलिटी होना चाहिए, मतलब रिसर्च का एप्लीकेशन होना चाहिए, है ना, कि जब आप कोई फाइंडिंग्स पाए तो वो सबके लिए एप्लीकेबल हो। रिसर्च कैसा होना चाहिए, रिसर्च का कैरेक्टरिस्टिक्स में एम्पिरिकल रिसर्च होना चाहिए। एम्पिरिकल रिसर्च मतलब रियल लाइफ एक्सपीरियंस बेस्ड होना चाहिए रिसर्च, ऐसा नहीं कि कहीं भी से हवाबाजी वाला कोई भी बात कर दे रहे हैं। सिस्टमैटिक रिसर्च होना चाहिए, सिस्टम में होना चाहिए, है ना, सेट ऑफ जो प्रोसीजर है, टेस्ट है, उसको सब फॉलो करना चाहिए। कुछ कंट्रोल्ड फैक्टर होना चाहिए, वेरिएबल जहां तहां जैसे तैसे वाला नहीं होना चाहिए। साइक्लिकल रिसर्च होना चाहिए। साइक्लिकल रिसर्च मतलब जो प्रॉब्लम के साथ स्टार्ट भी करे और एंड भी किससे करे, प्रॉब्लम के साथ करे। लॉजिकल होना चाहिए, लॉजिक होना चाहिए, है ना, logicalreasoning उसमें अप्लाई होना चाहिए और रेप्लिकेबल होना चाहिए। मतलब जो क्या बोल रहा है, allow the results of the study to be verified by replicating the study. तो रेप्लिकेबल होना चाहिए हमेशा, क्या होना चाहिए, रिसर्च रेप्लिकेबल। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है, कब, जब आप रिसर्च कर रहे होंगे, और ये सारी चीजें क्या है, विशेषता है रिसर्च, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।